नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूँ आपके साथ रेणु तिवारी। हमारा खास प्रोग्राम है Newsroom. लोकसभा चुनाव 2024 का जनादेश सबके सामने है। जनता ने एनडीए गठबंधन को बहुमत देकर फिर एक बार मोदी सरकार पर मुहर लगाई है। नतीजों के बाद अब Narendra Modi 8 जून को तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ले सकते हैं। इसी बीच सबकी नज़र पीएम मोदी के कैबिनेट पर है। लोकसभा चुनाव के नतीजे के बाद Chandrababu Naidu की टीडीपी और Nitish Kumar की जेडीयू की अहमियत एनडीए में बहुत ज़्यादा हो गई है। यही वजह है कि अब दोनों ही पार्टियों की तरफ से प्रमुख मंत्रालय की मांग की जा रही है। टीडीपी के सूत्रों ने बताया है कि पार्टी ने एनडीए के आगे छह बड़े मंत्रालय की मांग रख दी है। टीडीपी लोकसभा स्पीकर पर अपना पद चाहती है। पार्टी सूत्रों ने बताया है कि वह टीडीपी की हर बात का रुख लचीला है, लेकिन वह अपनी बात को बहुत ही प्रमुखता से रखेगी। यानी कि स्पीकर पद की अभी तक उन्होंने बड़ी जो मांग की है वो स्पीकर पद की की है। इसके अलावा Nitish Kumar के एक बार फिर से देश की राजनीति में बहुत ज़्यादा उन्होंने अपनी चर्चा विषय के तौर पर अपनी चर्चा प्रमुखता से रखी है। कभी कहा जा रहा था कि नीतीश की राजनीति अब खत्म हो चुकी है, लेकिन एक बार फिर से उन्होंने अपनी राजनीति गर्मा दी है। लेकिन जब लोकसभा चुनाव के नतीजे आए तो वह किंग मेकर बन के इस समय राजनीति में उभर आए हैं। भले ही Nitish Kumar एनडीए का हिस्सा रहे हैं, मगर उनका पाला हमेशा इधर इधर उधर होने की चर्चा के वजह से हमेशा गर्म मुद्दा रहा है। वे किसी भी पाले में जा सकते हैं, ऐसा हमेशा अटकलें बनी रहती हैं। हालाँकि एनडीए ने कुछ वीडियो और तस्वीरें जारी करके इन चर्चाओं पर विराम लगा दिया है। फिलहाल नायडू और Nitish Kumar एनडीए के पक्ष में ही हैं। वहीं बात करें दिल्ली में, तो दिल्ली में क्या हलचल है। एनडीए की बैठक में टीडीपी प्रमुख Chandrababu Naidu शामिल हुए। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी के बगल में बैठे हुए उनकी तस्वीर भी सामने आई है। नायडू के बगल में Nitish Kumar भी बैठे हुए नजर आए हैं। टीडीपी इस वक्त एनडीए की दूसरी सबसे बड़ी पार्टी है, उसे 16 सीटों पर जीत मिली हुई है। इसके बाद तीसरा नंबर जेडीयू का आता है, जिसके पास 12 सांसद हैं। एनडीए की सबसे बड़ी पार्टी BJP है, जिसके पास 240 सीटों पर उसने विजय हासिल की है। इसके अलावा आप बात करते हैं कि इंडिया अलायंस की क्या चीजें हो रही हैं। इस समय समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव से पश्चिम बंगाल में सत्ताधारी तृणमूल कांग्रेस के नेता अभिषेक बनर्जी ने मुलाकात की है।
जानकारी के मुताबिक दोनों नेताओं के बीच राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में मुलाकात हुई है। जाहिर है कि ममता बनर्जी और अखिलेश यादव के बीच सियासी रिश्ते हमेशा से ही अच्छे रहे हैं। यूपी में टीएमसी को सपा ने भी दो ही सीट भी दी थी। दोनों नेताओं के बीच पर्दे के पीछे कई सारे कोऑर्डिनेशन इतने मजबूत हैं कि दोनों सी दोनों को बहुत अच्छा उससे लाभ हो सकता है। दोनों की ओर से कई सारी अटकलें भी लगाई जा रही हैं। जब सीएम Nitish Kumar को इंडिया अलायंस का संयोजक बनाए जाने का फैसला लिया गया था, तब ममता और अखिलेश नहीं गए थे। अखिलेश के साथ अभिषेक की मुलाकात के दौरान राज्यसभा सांसद प्रोफेसर रामगोपाल यादव और राज्यसभा सांसद डेरेक ओब्रायन भी मौजूद रहे थे। तो कुछ इस तरह का समीकरण इंडी अलायंस के दौरान देखा गया है। और ताजा खबरों की माने तो लोकसभा चुनाव में BJP के नेतृत्व वाली राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी कि एनडीए को बहुमत तो मिल गया है, लेकिन विपक्षी गठबंधन इंडी ने भी शानदार प्रदर्शन किया है। केंद्र में सरकार के गठन के साथ ही लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष कौन होगा, इसको लेकर भी काफी ज्यादा चर्चा हो रही है। सूत्रों की माने तो माना जा रहा है लोकसभा में विपक्ष के नेता राहुल गांधी हो सकते हैं, क्योंकि उनकी पार्टी ही इंडिया अलायंस में सबसे ज्यादा सीट कर, हासिल करने वाली पार्टी रही है। निन्यानवे सीटें कांग्रेस को मिली हैं। इसके अलावा Narendra Modi तीसरी बार लगातार देश के प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। ये कार्यक्रम 8 जून को होगा और ऐसे में शपथ ग्रहण समारोह को BJP बड़ा बनाने में जुटी हुई है। समारोह में सभी प्रदेशों के प्रमुख, फिल्म जगत की हस्तियां, उद्योगपति, पड़ोसी देशों के राष्ट्रीय अध्यक्ष और विश्व के प्रमुख नेताओं को भी बुलाया गया है। Narendra Modi के शपथ ग्रहण कार्यक्रम में बांग्लादेश, श्रीलंका, भूटान, नेपाल और मॉरिशस के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति की विशेष तौर पर आमंत्रित किया गया है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।